अभी सब्सक्राइब कीजिए माई टेक सपोर्ट channel को और बेल आइकन को दबाइए ताकि हम आप तक पहुंचा सकें लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले।
Hello friends, welcome to my tech support channel. Friends, काफ़ी दिनों से देख रहा हूं मैं कि काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं cover song के ऊपर copyright strike क्यों आता है, इसके रूल्स बताइए, और या फिर अगर आता भी है तो क्या ऐसा करें जो कि copyright strike cover song पे ना आए। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी एक सिंगर हैं और अपने कुछ वीडियोज़ जो कि cover song है उसे Youtube पर अपलोड करना चाहते हैं और copyright strike से बचना चाहते हैं या फिर इस सब के बारे में जानना चाहते हैं तो देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए, सबसे पहले तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि copyright strike कई तरीके का होता है। जो हमारे cover song पे copyright strike आता है वो एक अलग तरीके का copyright strike है, और जो हमारे channel पे एक copyright strike आता है वो एक अलग तरीके का copyright strike है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके सॉन्ग पे copyright strike आ गया तो इसका मतलब आपके channel पे copyright strike आ गया। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले तो बता दूं कि copyright strike आता क्यों है। असल में होता यह है फ्रेंड्स कि जितने भी बड़े म्यूज़िक प्रोडक्शन हैं जो कि म्यूज़िक को प्रोड्यूस करते हैं, म्यूज़िक को बनाते हैं, तो ऐसे में होता क्या है कि Youtube इनको एक कंटेंट आईडी देता है। तो ये कंटेंट आईडी होता क्या है कि जब भी हम किसी का भी सॉन्ग अपने सॉन्ग में यूज़ करते हैं, जैसे कि म्यूज़िक यूज़ कर लिया या फिर लिरिक्स यूज़ कर ली, तो ऐसे में होता ये है फ्रेंड्स कि Youtube का जो एल्गोरिथम है वो हमारे सॉन्ग को Youtube के जो भी वीडियो पहले से ही अपलोड है जिसकी कंटेंट आईडी है तो वो उसको मैच करता है। आपने देखा होगा फ्रेंड्स, जब भी हम कोई सॉन्ग या फिर कोई भी वीडियो को अपलोड करते हैं तो पहले तो वीडियो अपलोड हो जाता है, उसके बाद एक प्रोसेसिंग होती है। तो इस बीच में Youtube यही चेक करता है कि कहीं ये हमारे कंटेंट आईडी से मैच तो नहीं हो रहा है, तो यही सब उस प्रोसेसिंग में होता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में होता क्या है कि जो हमारा म्यूज़िक है अगर किसी भी म्यूज़िक से मैच करता है जिसकी पहले से ही कंटेंट आईडी है Youtube पर, तो हमारे उस म्यूज़िक पे हंड्रेड परसेंट copyright strike आएगा। लेकिन फ्रेंड्स, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर हमारे cover song पे copyright strike आ रहा है तो हमारे channel पे भी copyright strike आ रहा है और इसका इफेक्ट जो है वो हमारे channel पे पड़ेगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। अगर हमारे किसी भी सॉन्ग पे copyright strike आता है तो वो केवल सीमित है उसी cover song तक, इससे हमारे channel को कोई भी नुकसान नहीं होता है। काफ़ी दिनों से आप यही सोचते होंगे कि अगर हमारे म्यूज़िक पे या हमारे cover song पे copyright strike आता है तो इससे क्या होगा, हमारे channel पे copyright strike आएगा। लेकिन फ्रेंड्स, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर हमारे सॉन्ग पे copyright strike आता है तो वो एक अलग चीज़ है, इससे हमारे channel का कोई लेना देना नहीं है। तो ये चीज़ मैं आपको अभी प्रूफ करके दिखाऊंगा कि अगर cover song पे copyright strike आता भी है तो इससे हमारे channel को कोई भी नुकसान नहीं होता है। आप चाहें तो उस सॉन्ग को ऐसे ही रहने दे सकते हैं और उसे चलने दे सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कुछ कंडीशन में होता ये है कि हम किसी किसी सॉन्ग से रेवेन्यू नहीं कमा पाते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स अगर कंटेंट आईडी मैच होती है और हमारे पास आता है copyright strike, वो भी सॉन्ग पर, तो ऐसे में होता ये है कि वहाँ पर एक ऑप्शन आपको और मिल जाता है रेवेन्यू शेयर का। इसमें होता ये है कि जो भी आपकी मोनेटाइजेशन का पैसा है अगर वो आप शेयर कर दें ओनर को जिसका कॉपीराइट है वो सॉन्ग, तो आप वीडियो आराम से अपनी अपलोड कर सकते हैं और उससे पैसे कमा सकते हैं, लेकिन उसका कुछ परसेंटेज आपको ऑनर को देना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है फ्रेंड्स कि अगर हमारे सॉन्ग पे copyright strike आ गया तो हम तुरंत उसे डिलीट कर दें, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। लेकिन कुछ सॉन्ग ऐसे भी होते हैं जिसका ओनर जो भी है, जो भी कॉपीराइट ओनर है, वो ये परमिशन नहीं देता है कि आप इससे मोनेटाइजेशन कर सको और इससे कुछ भी पैसे कमा सको। लेकिन इस कंडीशन में भी फ्रेंड्स वो आपसे ये नहीं कहता है कि आप इस वीडियो को डिलीट कर दो। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको कुछ वीडियो अपने channel पे दिखा के कंफर्म करा देता हूं कि अगर हमारे वीडियो सॉन्ग पे copyright strike आता है तो हमारे channel पे कोई इफेक्ट होता है या नहीं। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं अपने channel पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा channel ओपन हो चुका है और यहाँ से चलते हैं इसके वीडियो मैनेजर में। तो वीडियो मैनेजर हमारा ओपन हो चुका है। इसके बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सिक्स जून में मैंने एक वीडियो अपलोड किया था how to sing a song, जो कि स्मूल से मैंने रिकॉर्डिंग की थी। तो इसमें क्या किया था, मैंने एक म्यूज़िक का थोड़ा सा पार्ट ले लिया था, एक सॉन्ग का थोड़ा सा म्यूज़िक ले लिया था। तो इसमें मेरा copyright claim आया हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर copyright claim लिखा हुआ आ रहा है, साथ ही मोनेटाइज भी है। तो इसका शेयरिंग रिवेन्यू मैंने कर दिया था। इसके अलावा अब मैं दिखा देता हूँ आपको कि इस पर क्लेम किसने किया है। तो इंक्लूड कॉपीराइट कंटेंट पर क्लिक करते हैं और इसके बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सभी कुछ इसकी डिटेल देख देते हैं। यहाँ पर इसका सॉन्ग हमने यूज़ किया था सेवन मिनट थर्टी सेकेंड से eight minute twenty three second तक, और इसके साथ ही इसके जो क्लेम जिसने किया है वो I C E C C S वामी सी एस ने किया है। इसके अलावा आप देख सकते हैं मोनेटाइज बाई कॉपीराइट ओनर, तो इसको जो मोनेटाइज किया है वो कॉपीराइट ओनर ने किया है। साथ ही इसमें यहाँ एक आपको ऑप्शन मिलेगा शेयरिंग रिवेन्यू फ्रॉम एड्स, तो जो भी इसके एड से पैसा आएगा उसका शेयर जो है वो जाएगा ओनर के पास और इसका कुछ शेयरिंग हमें भी मिलेगा। तो इसमें ऐसा नहीं है कि जो भी रिवेन्यू आएगा वो सभी मुझे मिल जाए, तो इसका रिवेन्यू मुझे भी मिलेगा और साथ ही इसका जो रिवेन्यू शेयर हो रहा है वो ओनर को भी जा रहा है। इसीलिए यहाँ पर कॉपीराइट ओनर ने हमसे कुछ भी नहीं कहा है और वो इस वीडियो को चलने दे रहा है। साथ ही अब मैं आपको दूसरा वीडियो दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक वीडियो मैं काफ़ी पहले अपलोड कर चुका हूँ जो कि नाइन्थ मार्च में किया था। तो इसमें भी यही था कि copyright claim इस पर भी आया था और इसका आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मोनेटाइज नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो कॉपीराइट ओनर है उसने हमें परमिशन नहीं दी थी कि हम इसे मोनेटाइज कर सकें। तो ना तो इसमें हमें कुछ इसका रिव्यू नहीं मिल रहा है, ना, ना ही उस कॉपीराइटेड को। लेकिन फिर भी यहाँ पर ये कॉपीराइट तो इस पर आया है, तो इससे ना तो मेरे channel को कोई नुकसान हुआ और ना ही मुझसे ये कहा गया कि इस वीडियो को हम डिलीट करें। तो चलिए मैं इसको अभी दिखा देता हूँ आपको कि इसमें कॉपीराइटेड है क्या।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सॉन्ग का म्यूज़िक लिया था, कराओके सॉन्ग था, मैं रहूँ या ना रहूँ, तो उसका मैंने म्यूज़िक लिया था, जबकि इसमें आवाज़ जो है वो मेरी है। तो इसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनेटाइज बाई क्ले क्लेमेंट, तो यहाँ पर फ़िलहाल ये मोनेटाइज नहीं हुआ है और वरना यहाँ पर शेयरिंग रिवेन्यू करके लिख के आ जाता। तो चाहूँ तो मैं यहाँ से इस सॉन्ग को रिमूव भी कर सकता हूँ, लेकिन मुझसे यहाँ पर कुछ ऐसा कहा नहीं गया है कि मैं इस सॉन्ग को रिमूव करूँ या ना करूँ। तो फ़िलहाल मैं आपको बताता हूँ कि जैसे हम कोई भी cover song अपलोड करते हैं तो अगर हमारा उसमें कॉपीराइटेड म्यूज़िक है तो हमारे पास तुरंत ही एक मेल आ जाएगा, जिस पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या लिखा हुआ होगा उस मेल में। तो जब मैंने इस वीडियो को अपलोड किया था तो उस समय एक मेल आया था मेरे पास, ये देख सकते हैं आप, Hi my tech support, a copyright owner using content I D has claimed some material in your video. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भी कॉपीराइट है उसका कंटेंट आईडी मैच हो चुका है, इसीलिए यहाँ पर हमारी वीडियो को इन्होंने पकड़ लिया था। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं आप इसके नीचे एक और लाइन लिखी हुई है जिसमें लिखा है this is just a head up, don't worry, you are not in trouble and your account standing is not affected by this. तो इसके इसका कोई भी इफेक्ट मेरे अकाउंट पे नहीं पड़ने वाला है। मैं चाहूँ तो इस वीडियो को रिमूव ना करूँगा। और आप देख सकते हैं मैंने इस वीडियो को कब से अपलोड किया हुआ है, इस पर मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं what next, तो इसमें लिखा है if there are no problem, इसमें आपको मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, you don't need to take any action, हमें कोई भी इसमें एक्शन लेने की भी ज़रूरत नहीं है। You don't need to delete your video, और हमें वीडियो डिलीट करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम अगर किसी भी cover song को अपलोड करते हैं और उस पर copyright claim आ भी जाता है तो भी हमें उस वीडियो को डिलीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। भले यहाँ पे हमें एक फैसिलिटी ये मिल जाती है कि कॉपीराइट जो ओनर है वो हमें काफ़ी सारे सॉन्ग में नाइन्टी परसेंट सॉन्ग में शेयर रिवेन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन टेन परसेंट सॉन्ग ऐसे भी है जिसमें हमें रिवेन्यू शेयर का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो फिर वो इसी तरह से आप वीडियोस को चला सकते हैं, आप उससे कुछ कमाई नहीं कर सकते। फ़िलहाल आपका channel पे कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। तो मैंने ये आपको प्रूफ करके दिखा दिया कि कुछ वीडियो ऐसे भी होते हैं जिस पे आप मोनेटाइजेशन नहीं कर सकते, कुछ वीडियो ऐसे भी होते हैं जिसको आप शेयर रिवेन्यू करके मोनेटाइज कर सकते हैं और इसका जो रिवेन्यू है वो कॉपीराइट को शेयर कर सकते हैं, बाकी आप अपना पैसा भी उससे कमा सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर मेरा channel पे कोई strike आया था या नहीं आया था। ये तो था copyright claim किया गया था हमारी वीडियो पर। आप देख सकते हैं हमारी channel पे कोई copyright strike आया है या नहीं। तो सेटिंग पे क्लिक करते हैं, इसके बाद यहाँ पर व्यू एडिशनल फीचर्स पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं copyright status, you have zero copyright strike. Community guidelines में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर ज़ीरो कम्युनिटी गाइडलाइन strike है। तो यहाँ पर मेरे channel में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। तो आप इस तरह से अगर cover song अपना बनाना चाहते हैं, अगर आप एक सिंगर हैं और ज़रूरत नहीं है आपको ज़्यादा हर किसी सॉन्ग से पैसे कमाने की। आप किसी भी सॉन्ग को अपलोड कर सकते हैं अपनी खुद की आवाज़ में, भले ही चाहे उसमें म्यूज़िक किसी भी कॉपीराइटेड का हो। काफ़ी सारे सॉन्ग आपको ऐसे मिल जाएंगे जिसमें आप रिवेन्यू शेयर करके उससे मोनेटाइजेशन कर सकते हैं, उससे कुछ पैसे भी कमा सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी सारे सॉन्ग ऐसे भी होंगे जिससे आप एक भी पैसे कमा नहीं सकते। तो इस तरह से आप cover song से भी पैसे कमा सकते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा काफ़ी सारे ऐसे channel हैं जो कि काफ़ी सारे सॉन्ग्स अपलोड करते हैं, तो उनका भी बस यही हाल है फ्रेंड्स, वो भी इसी तरह से अपने सॉन्ग को अपलोड करते हैं। उन, उनके पास कोई भी स्पेशल ऐसी फैसिलिटी नहीं है जिससे कि वो ही सारा रेवेन्यू कमाते हैं। उनके साथ भी अक्सर ऐसा ही होता है कि कुछ सॉन्ग आप देखना कभी भी काफ़ी सारे सॉन्ग ऐसे होंगे जिस पे कभी भी एड्स नहीं आते होंगे। तो वो यही है कि कुछ सॉन्ग पे शेयर रिव्यू का ऑप्शन मिलता है, काफ़ी सारे सॉन्ग पे ये ऑप्शन नहीं मिलता है। तो आप इस तरह से आप किसी भी सॉन्ग का अपना cover song बना के अपलोड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा काफ़ी सारे कॉपीराइट रूल्स और भी हैं जो कि आप Youtube पर जाके देख सकते हैं। फ़िलहाल जितने मैंने बताए हैं cover song से रिलेटेड जितना लगा वो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा आप काफ़ी सारे और भी कॉपीराइट रूल्स हैं उनको आप पढ़ सकते हैं, कम्युनिटी गाइडलाइंस है उसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप अपने channel को ओपन कीजिए, उसके नीचे यहाँ कॉपीराइट लिखा हुआ तो आप कॉपीराइट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको जितने भी रूल्स हैं वो सब दिखा दिया जाएगा। आप यहाँ से आराम से बैठ के पढ़ लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी कुछ दिया हुआ है। अगर आपको ये इंग्लिश में समझ में नहीं आता तो यहाँ से आप लैंग्वेज अपनी चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से अभी इंग्लिश है, आप hindi करना चाहें hindi कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी लैंग्वेज हैं, आप यहाँ से कोई भी लैंग्वेज में इस पेज को पढ़ सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे hindi कर देता हूँ और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर hindi में सब कुछ आ चुका है। तो hindi में तो आप फिर सभी कुछ पढ़ सकते हैं। यहाँ पर सभी कुछ लिखा हुआ, आप सभी रूल्स को पढ़ लीजिए और फिर उसके बाद अपने cover song बनाना स्टार्ट कर दीजिए और अपलोड करना भी स्टार्ट कर दीजिए। तो फ़िलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही था।
तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि जो भी आपके क्वेश्चन थे, क्वेरी थी, जो भी आप कमेंट में मुझसे पूछते थे तो उन सभी का जवाब आपको इस वीडियो के थ्रू मिल गया होगा। लेकिन अगर आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट में भी पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे channel को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं क्योंकि ये बिल्कुल ही फ्री है और इस तरह के वीडियो हम रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.